दोस्तों, अगर आपको आपकी gmail पर कोई ईमेल आया है और उसमें कोई अटैचमेंट है, फाइल है, आप उसको डाउनलोड करने के लिए क्लिक कर रहे हैं तो डाउनलोड तो नहीं हो रहा है, बट आपको इस टाइप से एक ऑप्शन मतलब पॉपअप दिखा रहा है, suspicious attachment. नीचे लिखा है to keep your information safe the downloading of attachments has been disabled. If you trust this message and want to download anyway, mark this email as looks safe in the email security banner. तो ये आपको क्यों दिखा रहा है? ये आपकी सेफ्टी पर्पस के लिए है कि आपको कोई ईमेल आया, उसमें कोई अटैचमेंट वगैरह है, ठीक है, तो हो सकता है वो suspicious attachment हो, उसमें वायरस वगैरह हो या जो भी हो, कोई एप्लीकेशन आपके में डाउनलोड हो जाए, आपकी इंफॉर्मेशन लीक कर ले, आपके फ़ोन का कंट्रोल ले ले, तो कुछ भी हो सकता है इस टाइप से, ठीक है। तो वही दिखा रहा है आपकी इंफॉर्मेशन सेव करने के लिए अटैचमेंट डाउनलोडिंग जो है वो डिसेबल कर दिया है इसने, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको लगता है, मतलब आप जिससे भी ईमेल आया है, जिसके थ्रू भी आया है, जिसने भी भेजा है, आप उसको जानते हैं, ट्रस्टेड सोर्स है, तो और आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं, आपको पता है कि ये सेफ है, कोई भी वायरस वगैरह नहीं होगा इसमें, तो आप क्या करेंगे, आप जो है लुक सेफ पे क्लिक कर दीजिए ईमेल के security banner में। मतलब जैसे ही आप ईमेल ओपन करोगे तो सबसे ऊपर की साइड, टॉप की साइड इस टाइप से आपको एक बैनर दिखा रहा होगा। आपको यहाँ पे लुक सेफ पे क्लिक कर देना है और लुक सेफ पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद आपको ये नहीं दिखाएगा, आपके में डाउनलोड हो जाएगा अटैचमेंट। बट उस पर तभी क्लिक करिएगा जब वो ट्रस्टेड सोर्स हो या आप जानते हो कि यहाँ सेंडर कौन है, कोई ट्रस्टेड सोर्स है। अगर अननोन सोर्स है, आपको ट्रस्ट नहीं हो रहा, तो आप इस पर क्लिक ना करिएगा, अटैचमेंट डाउनलोड ना करिएगा। ये इसी पर्पस से ही आपको दिखा रहा है, सेफ्टी पर्पस से, कि अगर आप जानते होंगे ट्रस्टेड सोर्स है तब तो आप इस पर क्लिक करेंगे, अगर नहीं जानते हैं तो इस पर नहीं क्लिक करेंगे। ओके, तो यही इसका मतलब है। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज़ देखने के लिए।